Welcome my dear rockers, कैसे हैं आप सभी। आज हम देखने वाले हैं detective वर्सेस स्लूथ्स। दोस्तों आज भी हमने इंट्रोडक्शन नहीं रखा है, हम चाहते हैं बस आप सीधे मूवी के अंदर घुस जाएं। तो मूवी की शुरुआत में ली नाम की लड़की को दिखाते हैं, जिसकी हालत देखकर साफ पता चल रहा होता है कि वो किसी किडनैपर के चुंगल से बचकर भागी है। वो जहां जहां जा रही होती है अपनी सराउंडिंग्स को अच्छे से देख रही होती है, जैसे उसने कितने कदम पर लेफ्ट टर्न किया, कितने पर राइट किया, या कितनी दूर आने पर उसे पानी की आवाज आई, ताकि पुलिस को उस जगह के बारे में वो बता पाए कि कौन सी जगह पर उसे किडनैप करके रखा गया था। तभी वहां पर फोंग नाम का एक पुलिस ऑफिसर आकर ली को संभालता है और उससे कहता है कि तुम्हें घबराने की कोई जरूरत नहीं है, अब हम तुम्हें बचाने आ गए हैं। अगले दिन फोंग और बाकी पुलिस वाले जैक नाम के आदमी के घर पर जाते हैं, क्योंकि जो रास्ता ली ने बताया था वहां जाने पर पुलिस को जैक का घर मिला है। यही नहीं, उस घर के गार्डन में पांच लड़कियों के कंकाल भी बरामद हुए। अब इससे पुलिस को यह साबित करना मुश्किल नहीं था कि यह हत्या जैक ने की है और ली का भी किडनैप उसी ने किया है। पर जैक तो अपनी बेटी को गोद में लिए सिर्फ इतना कह रहा होता है कि देखिए मुझे फंसाया जा रहा है, मैंने किसी की हत्या नहीं की। अब वो पुलिस वालों को भगाने के लिए चाकू से डराने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन इस चीज से फोंग तुरंत जैक से उसकी बेटी को दूर कर देता है और दूसरी ओर से रेयान नाम का एक ऑफिसर जैक को शूट करके मार डालता है। उसके मरने के बाद पुलिस वाले द बुचर केस को कर देते हैं बंद, क्योंकि बुचर केस उन्हीं पांच लड़कियों की हत्या और ली का अपहरण था। अब हमें चार साल के बाद द डेविल कॉप केस का सीन दिखाया जाता है, जहां एक नकाबपोश इंसान फिलिप नाम के एक एक्स पुलिस ऑफिसर के मुंह पर गन पॉइंट किया होता है और जैसे वहां पर पेट्रोलिंग करते हुए दो पुलिस वाले आते हैं, वो नकाबपोश उन दो पुलिस वालों के साथ फिलिप को भी शूट करके मार डालता है और अपनी गन फिलिप के हाथ में डालते हुए उसे उसका जूता भी पहना देता है जो हड़बड़ी में फिलिप के पैरों से निकल गया था। अब ये नकाबपोश आदमी ये चीजें इसीलिए कर रहा है ताकि पुलिस को ऐसा लगे कि फिलिप ने ही उन दोनों को फायरिंग की है और बदले में जब उन दोनों ने गोली चलाई होगी तो फिलिप भी मारा गया, वो दोनों भी मारे गए। यही है इस नकाबपोश वाले इंसान का प्लान। अब थोड़ी देर के बाद वहां पर पुलिस वाले आ जाते हैं, जिसमें रयान भी शामिल होता है। जैसे वो यहाँ पर फिलिप के हाथ में गन देखते हैं, वो समझ जाते हैं कि उन दोनों पेट्रोलिंग करते हुए पुलिस वालों ने ही इसको मारा होगा, क्योंकि फिलिप के खिलाफ पहले से ही एक अरेस्ट वारंट निकला था, क्योंकि उसने एक जगह पर चोरी की थी और जब पुलिस ने उसे रोकने की कोशिश की तो उसने एक पुलिस वाले को शूट करके मार दिया था। अब इन सारी चीजों को नोट करके पुलिस वाले इस केस के बारे में मीडिया में कह देते हैं कि फिलिप ने उन दोनों पुलिस वालों को मारा और बचाव में उन पुलिस वालों ने गोली चलाई और फिलिप भी मर गया। अब जैसे पुलिस वाले डेविल कॉप केस को बंद करने वाले होते हैं, तभी वहां पर स्टुअर्ट नाम का एक detective आ जाता है, जो कि ऑफिसर पर बंदूक रखकर सभी से कहता है कि उन दोनों पुलिस वालों को फिलिप ने नहीं मारा, वहां कोई चौथा इंसान मौजूद था जिसने उनकी हत्या की है। लेकिन कोई भी स्टुअर्ट की बात पर भरोसा नहीं करता, क्योंकि सारे लोगों का मानना है कि स्टुअर्ट एक पागल इंसान है, क्योंकि जब से उसकी पत्नी ने खुद की जान ली है तब से उसका दिमागी संतुलन जरा बिगड़ गया है। लेकिन तब भी स्टुअर्ट सभी को यही यकीन दिलाने की कोशिश करता है कि वहां पर कोई चौथा इंसान जरूर था। वो ये भी कहता है कि फिलिप के साथ जैक को भी फंसाया गया था और मुझे रयान पर शक है क्योंकि इन दोनों केस का इंचार्ज वही था। तभी रयान स्टुअर्ट के हाथ में गन देखकर उसके कंधे पर शूट कर देता है और वो घायल हो जाता है। ये सारी चीजें दूर खड़ी होकर स्टुअर्ट की बेटी क्रिस्टीन देख रही होती है। उसको ये देखकर काफी दुख होता है कि उसके पिता को लोग पागल समझते हैं। अब मूवी सत्रह साल आगे के समय पर जाती है, जहां किसी गैंग के लोगों ने तीन आदमियों को चैन से बांध कर रखा होता है, जिसके बाद वो सभी तीनों के ऊपर पेट्रोल छिड़क कर उन्हें आग के हवाले करके चले जाते हैं। अगली सुबह मौके वारदात पर पुलिस पहुंचती है। जांच पड़ताल करने पर पता चलता है कि तीन लोगों को यहाँ पर जलाया गया था। वो तीनों एक बिजनेसमैन के भाई थे। कुछ सालों पहले किसी ने उस बिजनेसमैन को उसके परिवार के साथ मार दिया था और उसके मरने के बाद उसका बिजनेस इन तीनों को बांट दिया गया। अब पुलिस को शक होता है कि बिजनेसमैन और उसके परिवार को मारने वाले वही तीन भाई रहे होंगे, लेकिन सबूत न होने पर उन्हें पकड़ा नहीं गया। पर आज कुछ अनजान लोगों ने इन्हें ही मार दिया है। तभी रियान को जमीन पर चोजन स्ल्यूथ लिखा हुआ दिखाई देता है, क्योंकि वो सारे गैंग मेंबर्स खुद को चोजन स्ल्यूथ मानते थे। दरअसल स्ल्यूथ ऐसे लोगों को कहा जाता है जो किसी केस पर कड़ी नजर रखते हैं और क्रिमिनल का पीछा करके उसके खिलाफ सबूत इकट्ठा करते हैं। साथ ही पुलिस वालों को वहां पर अगला केस का नंबर भी लिखा मिलता है, जिस केस में इक्कीस लड़कियों की किडनैपिंग हुई थी। उसमें से दो लड़कियों की बॉडी मिली, लेकिन उन्नीस की तो बॉडी कहीं मिली ही नहीं। अब ये सभी लोग अंदाजा लगाते हैं कि हो सकता है स्ल्यूथ गैंग उसी सीरियल किलर को मारने गई होगी जिसने उन इक्कीस लड़कियों को मारा, क्योंकि वो अभी तक पुलिस में पकड़ा नहीं गया है। दूसरी ओर स्टुअर्ट सड़क पर बैठकर अपना काम कर रहा होता है, क्योंकि उसके पास रहने के लिए घर तक भी नहीं है। वो सड़क पर ही रहकर अपनी जिंदगी बिताता है और उसने जितने भी केस सॉल्व करने की कोशिश की होती है उन सभी की जानकारियां वो दीवार पर लिख देता है, ताकि वो एक दिन उन सभी के असली क्रिमिनल तक पहुंच पाए। तभी वहां पर एक आदमी आता है जो खुद को वही सीरियल किलर बताता है जिसने इन इक्कीस लड़कियों को मारा जिस केस की अभी बात हो रही थी। इतना ही नहीं, उन लड़कियों को मारकर इसने सीवर में फेंक दिया था। अब वो स्टुअर्ट से कहता है कि तुमने मेरे केस के बारे में काफी सारी जानकारी निकाली है, इसलिए तुम मुझे अच्छे से पहचानते होंगे। मैं यहाँ तुमसे मदद मांगने आया हूँ। दरअसल दोस्तों आपको बता दूं, ये आदमी मर चुका है और ये एक तरह से इसकी आत्मा है जो किसी और को नहीं दिखाई दे रही है, सिर्फ स्टुअर्ट को ही दिखाई दे रही है। मरने के बाद इसकी आत्मा को शांति नहीं मिली, तो इसने सोचा प्रायश्चित करने के लिए मैं स्टुअर्ट की मदद से सभी को बता दूं कि मैंने ही उन लड़कियों को मारा और फिर जिन्होंने मुझे मारा यानी कि स्लूथ गैंग ने, उन्होंने मेरी बॉडी पर एक नंबर लिखा है, उसी से अगले केस के बारे में पता चलेगा। और दोस्तों स्टुअर्ट के पास भी एक ऐसी शक्ति थी जिसकी वजह से वो किसी मरे हुए इंसान को देख सकता था, इसलिए वो किलर के साथ वहां पर जाता है जहां उस किलर ने उन लड़कियों को मारकर फेंका था। फिर किलर ये भी बताता है कि स्लूथ गैंग के मेंबर ने मुझे मारकर शायद सीवेज के उस तरफ फेंका है। अब स्टुअर्ट एक नदी के पास जाता है जहां से सीवेज का पानी होकर गुजरता है, क्योंकि रात भर बारिश की वजह से किलर की बॉडी यहीं पर आ गई होगी और होता भी ऐसा ही है। स्टुअर्ट को वहां उस किलर की बॉडी मिल जाती है जो पानी में रहकर काफी सड़ चुकी थी, लेकिन उसकी बॉडी अभी आधी होती है, आधी बहकर शायद दूसरी ओर निकल गई, इसलिए वहां पुलिस आकर कलेक्ट कर लेती है। लेकिन उन्हें इस बात पर यकीन नहीं होता कि स्टुअर्ट को उस किलर ने ये सारी चीजें बताई कि उसकी बॉडी यहाँ पर है। तब स्टुअर्ट सभी को यकीन दिलाने के लिए वहां कूद पड़ता है ताकि किलर की आधी बॉडी वो निकाल पाए।
अब जैसे ही वो अंदर जाता है, अंदर बने जाले पर उसकी बॉडी फंसी होती है। फिर क्या था, स्टुअर्ट उसको निकाल कर ला देता है। इसके बाद वो सभी से कहता है कि स्ल्यूथ गैंग अब अपना अगला शिकार करने के लिए तीन लोगों को मारने वाले हैं, जिन्होंने एक परिवार के घर पर कब्जा करने के लिए उनकी जान ले ली थी। मुझे तुरंत वहां जाना होगा। अब ये सुनकर पुलिस भी उसके साथ जाती है, जिनमें ली भी शामिल होती है, जो कि खुद अब एक पुलिस ऑफिसर बन चुकी है और उसने फॉन्ग से शादी भी कर ली है, जिसने उसको उस समय बचाया था। अब कुछ टाइम के बाद पुलिस वाले स्टुअर्ट की बताई जगह पर पहुंच जाते हैं। तभी उनकी गाड़ियों पर उन तीन लोगों की बॉडी आकर गिर जाती है, जिसके बारे में स्टुअर्ट ने अभी बताया था। इसलिए सारे पुलिस वाले बिल्डिंग के अंदर घुस जाते हैं, क्योंकि अभी तक स्ल्यूथ गैंग के लोग उसी बिल्डिंग में मौजूद होंगे। तब दोनों ओर से फायरिंग शुरू हो जाती है और ये फायरिंग काफी देर तक चलती है, जिसमें कुछ गैंग के लोग मारे जाते हैं तो कुछ पुलिस वाले। पर जैसे एक मेंबर स्टुअर्ट को शूट करने वाला होता है, तभी गैंग की एक लड़की उसका हाथ दूर कर देती है। अब ये देखकर तो स्टुअर्ट और ली दोनों हैरान रह जाते हैं कि आखिर उसने स्टुअर्ट को बचाया क्यों। जिसके बाद स्ल्यूथ गैंग के लोग वहां से निकल जाते हैं, जहां रास्ते में वो लड़की अपने साथी से कहती है, आखिर तुम स्टुअर्ट को क्यों मारने वाले थे? वो असली स्ल्यूथ है, अगर वो मर गया तो तुम कभी भी असली क्रिमिनल तक नहीं पहुंच पाओगे। वो असली क्रिमिनल की जानकारी निकालता है और हम उन क्रिमिनल को मारकर विक्टिम के घर वालों को इंसाफ दिलाते हैं, जो पुलिस कभी नहीं दिला पाती, क्योंकि पुलिस पर स्टुअर्ट को जरा भी भरोसा नहीं है और जिसके बारे में भी स्टुअर्ट कहता है वही असली क्रिमिनल होता है। अब स्टुअर्ट के पास बेल्डी और इगवेन नाम का एक कपल आता है। वो स्टुअर्ट से कहते हैं कि स्ल्यूथ गैंग अब हमारे पीछे है, क्योंकि हमने एक इंसान को मारने के बाद उसका सूप बनाकर लोगों को पिला दिया था। वो दोनों स्टुअर्ट से उन्हें बचाने की भीख मांग रहे होते हैं। अब ये देखकर स्टुअर्ट भी परेशान है कि अब करे तो करे क्या, वो अकेले तो उन्हें बचा नहीं पाएगा। अगले दिन पुलिस वाले स्टुअर्ट के सड़क पर बने जो ठिकाना है उस पर छापा मारते हैं, जहां से उन्हें पता चलता है कि स्ल्यूथ गैंग जिससे भी मारती है उनका सॉल्व केस तो स्टुअर्ट यहाँ पर लिख रहा होता है और जिसको भी वो क्रिमिनल बताता है वही लोग मारे जा रहे हैं। ये देखकर उन्हें स्टुअर्ट पर भी शक होने लग जाता है कि कहीं हो ना हो ये भी उस स्ल्यूथ गैंग का एक मेंबर हो और हो सकता है लीडर भी। दूसरी ओर इगविन के पास स्ल्यूथ गैंग के मेंबर आकर उसे मार डालते हैं, तो वहीं स्टुअर्ट ली के साथ उस बस में सवार हो जाता है जिसमें अभी बेल्डी बैठा है और उसी के अंदर स्ल्यूथ गैंग के लोग भी मौजूद होते हैं। साथ ही ली ने वहां पुलिस वालों को भी बुला दिया होता है, इसलिए वो भी उस बस के अंदर सवार हो जाते हैं। अब ये देखकर स्ल्यूथ गैंग के लोग बेल्डी पर जैसे ही हमला करते हैं, पुलिस और स्ल्यूथ गैंग के बीच दोबारा से मुठभेड़ शुरू हो जाती है। तभी स्टुअर्ट को दोबारा वो लड़की दिखाई देती है जिसने पिछली बार उसे बचाया था, और जब वो उसे बिना नकाब के देखता है तो स्टुअर्ट को पता चलता है कि वो कोई और नहीं बल्कि उसकी बेटी क्रिस्टीन है। और ये देखकर स्टुअर्ट भी हैरान था। जिसके बाद सारे गैंग मेंबर्स बेल्डी को आग के हवाले करके उसका भी सूप बना देते हैं, यानी कि जैसी करनी वैसी भरनी। इधर रयान और बाकी इगविन की बॉडी के पास आते हैं, लेकिन तभी कुछ पुलिस वाले रयान को पकड़ लेते हैं और ये पुलिस वाले असल में स्ल्यूथ गैंग के मेंबर्स ही होते हैं, जो कि पुलिस में खबरी बनकर काम कर रहे थे। ये लोग कोई और नहीं बल्कि बुचर केस वाले जैक की बेटी और डेविल कॉप केस में मरने वाले फिलिप का बेटा होता है। ये लोग स्ल्यूथ गैंग में इसीलिए शामिल हुए ताकि अपने पिता को इंसाफ दिला पाए, क्योंकि क्रिमिनल ना होते हुए भी पुलिस ने उन्हें क्रिमिनल मान लिया था। और अभी उन्होंने स्टुअर्ट के शक के आधार पर ही रियान को पकड़ा है, क्योंकि रियान ही दोनों केस का इंचार्ज था, उसने ही दोनों के पिता को फंसाया, इसलिए उनका अगला शिकार रयान है और उसके मरने के बाद ही बुचर और डेविल कॉप केस सॉल्व हो जाएगा। इधर स्ल्यूथ गैंग के लोग भाग निकलते हैं, लेकिन बस पर बुचर और डेविल कॉप केस का नंबर लिख कर जाते हैं, ये बताने के लिए कि अगला शिकार रयान है।
अगले सीन में ली की सीनियर उससे कहती है कि स्लूथ गैंग के रियान पर शक होने के बाद हमने उसके घर की तलाशी ली, जहां से हमको कई सारी लड़कियों की आईडी और कपड़े भी मिले। ये सारी वही लड़कियां हैं जो बुचर केस में किडनैप हुई थी। इसका मतलब साफ है कि जैक नहीं बल्कि रियान ही असली बुचर है। साथ ही उनमें ली तुम्हारी भी आईडी है। और ये देखकर वह हैरान रह जाती है कि जिस पर उसने भरोसा किया, अपना सीनियर माना, उसने ही उसका किडनैप किया था। इधर स्टुअर्ट को उसकी बेटी दिखाई देने लग जाती है। स्टुअर्ट उससे पूछता है कि आखिर तुमने स्लूथ गैंग क्यों बनाया, जिस पर क्रिस्टिन कहती है कि मैं ये नहीं देख सकती कि दुनिया आपको गलत कहे, जबकि आप हमेशा सही होते हैं। अब स्टुअर्ट उसे समझाता है कि तुम लोगों ने रयान को पकड़कर बहुत बड़ी गलती कर दी है, वो असली क्रिमिनल नहीं है, मुझे तो उस पर बस शक था, मुझे कैसे भी करके उसे बचाना होगा। और ये चल क्या रहा है यार। तभी पुलिस डिपार्टमेंट का सिस्टम स्लूथ गैंग के लोग हैक कर लेते हैं और उनके स्क्रीन पर रियान की वीडियो चलने लग जाती है, जिसमें वो कहता है कि मैं ही असली बुचर केस का क्रिमिनल हूँ, मेरी वजह से फ्लिप मारा गया था, इसलिए मुझे सजा होनी ही चाहिए। अब ये देखकर तो सारे पुलिस डिपार्टमेंट के लोग हैरान हो जाते हैं कि आखिर रियान है कहाँ, और अगर उसने गुनाह किया है तो सजा देने का हक कानून का है, ना कि स्लूथ गैंग का। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, रियान असली क्रिमिनल है या नहीं, या फिर उससे जबरदस्ती वीडियो बनाया गया है? अब ये देखकर ली तुरंत रियान को ढूंढने निकलती है, लेकिन फोंग उसको रोककर कहता है कि तुम हमारे बच्चे की मां बनने वाली हो, तुम्हें घर जाकर आराम करना चाहिए। इसलिए वो उसके जूते की खुली लेस को बांधकर उसे घर जाने के लिए कह देता है। लेकिन जैसे ही वो गाड़ी में बैठती है, वहां स्टुअर्ट आकर उससे कहता है कि हमें रियान को बचाना होगा, तुम मुझ पर भरोसा कर सकती हो, रियान असली क्रिमिनल नहीं है। तब ना चाहते हुए भी ली स्टुअर्ट पर भरोसा करके उसे अपने साथ लेकर चलती है, जिसके पीछे पुलिस लग जाती है, क्योंकि उन्हें स्टुअर्ट पर पहले से ही शक था और अब ली भी उसके साथ भाग गई, जिससे उन्हें दोनों पर शक हो जाता है। अब रास्ते में स्टुअर्ट ली को बताता है कि मेरे हिसाब से डेविल केस और बुचर केस में क्या हुआ था ये मैं तुम्हें बताता हूँ। तब उसकी बातों को सुनकर ली को भरोसा होने लग जाता है कि शायद स्टुअर्ट सही कह रहा है, रियान असली क्रिमिनल नहीं है। इसलिए वो गाड़ी के जीपीएस को बंद कर देती है, जिससे पुलिस उस गाड़ी को ट्रेस नहीं कर पाती। तब स्टुअर्ट ली को उसी जगह पर लेकर जाता है जहां वो पहली बार फोंग से मिली थी, और वहां आने पर स्टुअर्ट ली की बॉडी पर किडनैपर के दिए हुए सारे चोट के निशान को देखता है। इससे उसे पता चल जाता है कि जिसने ये निशान दिए हैं उस इंसान ने बचपन में बहुत ज्यादा टॉर्चर सा होगा और उसी चीज का उसके दिमाग पर गलत असर हुआ, इसलिए उसने लड़कियों को किडनैप करके उन्हें टॉर्चर करना शुरू कर दिया। पर तब उसकी नजर ली के जूते पर पड़ती है जिसकी लेस फोंग ने बांधी थी। अब ये देखकर स्टुअर्ट हैरान रह जाता है। उसे याद आता है कि सेम ऐसे जूते की लेस फिलिप के जूते पर उस क्रिमिनल ने बांधी थी, यानी कि उसे बांधने वाला फोंग ही था। साथ ही जब पहली बार ली फोंग को मिली थी तो वो ईस्ट की तरफ से आ रही थी और फोंग ने रिपोर्ट में लिखा था कि वो वेस्ट की तरफ से आ रही थी, जिस वजह से स्टुअर्ट को यह शक होने लग जाता है कि हो ना हो असली क्रिमिनल उन दोनों केस का फोंग ही है। इसलिए अब वो ईस्ट की तरफ उसी जगह पर जाने के लिए निकल जाता है जहां से ली के हिसाब से वो भाग निकली थी। पिछली बार जब जैक फंसा था तब ली की बताई हुई जगह पर यानी कि वेस्ट की तरफ जाने से जैक का घर मिला था, इसलिए उसे क्रिमिनल समझा गया। और इस बार ईस्ट की तरफ जाने से जिसके अंदर 25 से ज्यादा लड़कियों के कंकाल पड़े होते हैं, यानी कि बूचर केस में टोटल 30 लड़कियां मरी थी जिन्हें फोंग ने मारा था, और जैक को फंसाने के लिए 5 लड़कियों के कंकाल को जैक के गार्डन में छुपा दिया, अब ये जानकर ली एकदम घबरा जाती है कि जिससे वो अपना पति समझ रही है वो उसका किडनैपर निकला। अब स्टुअर्ट जब उस जगह की तलाश ले रहा होता है तब उसे वहां उसका पिया हुआ सिगार और अंदर आने की वजह से उसके जूते के निशान जमीन पर दिखाई देते हैं। हो, ये देखकर स्टुअर्ट को फोंग का असली प्लान समझ में आता है कि जितना स्टुअर्ट फोंग को बेवकूफ समझ रहा था वो उतना ही शातिर निकला। उसने जानबूझकर ली के जूते बांधे ताकि स्टुअर्ट को शक हो और वो यहाँ पर आ जाए, जिस वजह से फोंग का सारा आरोप स्टुअर्ट पर लग जाएगा, क्योंकि स्टुअर्ट पर तो पुलिस को पहले से ही शक है। अब ये जानकर स्टुअर्ट भी जरा घबरा जाता है कि अब वो क्या करे, लेकिन सबसे पहले उसे रियान को बचाना था। तब उसे ली की गाड़ी, जो कि असल में फोंग की गाड़ी थी, उसके लोकेशन में काफी सारे प्लेस मार्क दिखाई देते हैं और सबसे लेटेस्ट लोकेशन एक पोर्ट का होता है। इसलिए स्टुअर्ट और ली वहां से निकल जाते हैं कि हो ना हो रियान वहीं पोर्ट पर होगा। साथ ही जीपीएस के चालू होने से पुलिस को फिर मालूम पड़ जाता है कि ये लोग कहाँ जा रहे हैं, इसलिए वो भी पोर्ट के लिए निकल जाते हैं। दूसरी ओर पोर्ट पर स्ल्यूथ गैंग के लोग दो हिस्सों में बंट जाते हैं, क्योंकि क्रिस्टिन का कहना था कि उसके पिता ने रियान पर सिर्फ शक किया था, हो सकता है कि वो असली क्रिमिनल ना हो, लेकिन बाकी के लोग उसे ही असली क्रिमिनल मान रहे थे। तभी वहां पर स्टुअर्ट और ली आकर रियान को बचाने की कोशिश करते हैं। अब ये देखकर सारे गैंग मेंबर्स स्टुअर्ट और रियान पर फायरिंग शुरू कर देते हैं, लेकिन तब स्टुअर्ट जैसे तैसे रियान को आजाद कर लेता है और फिर वो ली और क्रिस्टिन के साथ खुद को एक जगह बंद कर देता है ताकि वो गैंग के मेंबर से बच पाए, क्योंकि अब वो सभी इन तीनों के पीछे पड़ चुके थे। तभी ली के पेट में दर्द शुरू हो जाता है क्योंकि डिलीवरी का समय आ चुका था, इसलिए क्रिस्टिन ली की डिलीवरी करने की कोशिश करती है। साथ ही वो स्टुअर्ट को ये भी बताती है कि हमारे स्ल्यूथ गैंग का लीडर कोई और नहीं बल्कि फोंग ही है। वो कहती है कि फोंग ने ही स्ल्यूथ गैंग को बनाया। आगे दिखाते हैं तो वहीं पुलिस वालों और स्ल्यूथ गैंग के बीच फायरिंग हो रही होती है, लेकिन फोंग अपने पुलिस साथियों को मारने लग जाता है और स्ल्यूथ गैंग के लोगों से कहता है कि आज हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, इसलिए वो लोग भी जोश में आ जाते हैं। लेकिन फायरिंग में स्ल्यूथ गैंग के काफी लोग मारे जाते हैं और जब फोंग भी स्टुअर्ट के कपड़े पहनकर पुलिस और स्ल्यूथ गैंग के मेंबर्स को मारना शुरू कर देता है तो पुलिस वालों को शक हो जाता है कि दोनों केस का असली क्रिमिनल स्टुअर्ट ही है। तो वहीं ली बच्चे को जन्म देती है, लेकिन तभी वहां पर फोंग आ जाता है जो स्टुअर्ट और बाकियों को मारने की कोशिश करता है, पर वहां वो सबसे पहले क्रिस्टिन को पकड़ता है। स्टुअर्ट उससे पूछता है कि आखिर तुमने स्ल्यूथ गैंग क्यों बनाया, जिस पर फोंग कहता है कि मैंने सड़क पर बने तुम्हारे सारे केस को अच्छे से समझा तो मुझे पता चला कि तुम बस कुछ ही कदम पर दूर हो और मेरा क्राइम दुनिया के सामने आने वाला है, इसीलिए मैंने इस गैंग को बनाया जिसका काम मेरे किए हुए क्राइम के सबूतों को मिटाना था। वो लोग तो अनजाने में ही उन्हीं लोगों को मारते जो मेरा क्राइम दुनिया के सामने ला सकते थे, इसलिए मैंने सारे सबूतों को मिटा दिया। अब आज के बाद दुनिया के लिए असली स्ल्यूथ मैं हूँ और तुम उन दोनों केस के असली क्रिमिनल, जिसे जिंदगी भर अब जेल में सड़ना होगा। इतना कहकर वो क्रिस्टिन को शूट करके मार डालता है। इधर रियान पुलिस वालों को सारी बात बताता है कि मुझे फोंग की माँ और उसके भाई के हत्यारे का पता चल चुका है और उन्हें मारने वाला कोई और नहीं बल्कि फोंग ही है, क्योंकि उन दोनों ने उसे बचपन में बहुत टॉर्चर किया था और इसी का बदला उसने उन दोनों को मार कर ले लिया। और ये बात मैं दुनिया को ना बता दूं तो उसने स्ल्यूथ गैंग को मेरे खिलाफ भड़का दिया कि असली क्रिमिनल मैं हूँ और मेरे घर पर लड़कियों के कपड़े डाल दिए। फिर स्ल्यूथ गैंग ने मुझे मारकर वो वीडियो जबरदस्ती रिकॉर्ड करवाया, लेकिन मैं तो असल में इन चीजों में हूं ही नहीं, इनके पीछे तो फोंग है।
अब ये सुनकर सभी बिल्कुल हैरान रह जाते हैं। दूसरी तरफ ली फोंग के पास आती है और उसकी सच्चाई जानने के बाद स्टुअर्ट और अपने बच्चे को बचाने के लिए वो फोंग को अपने हाथों से शूट करके मार डालती है और उसका खेल खत्म। अब कुछ दिनों के बाद स्टुअर्ट को दोबारा से पुलिस डिपार्टमेंट में पूरी रिस्पेक्ट के साथ उसकी detective वाली पोस्ट वापस मिल जाती है। ये देखकर स्टुअर्ट भी खुश हो जाता है और इसी थ्रिलिंग के साथ दोस्तों ये मूवी होती है खत्म। बाकी अगर आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो, स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, ख्याल रखिए अपना and finally thanks for watching.